इस बार मॉन्सून में काफी अच्छी बारिश हुई जिसके चलते उद्यापर संभाग की हर जील और बांध लबालब थे लेकिन एक जील है जो अभी तक खाली है जिसका कारण मॉन्सून नहीं बलकि जैसमन जील की अधिकान शम्ता है लेकिन पिच्चतर सालों में दसवी बार जैसमन चलक सकता है जैसमन एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील है जो के फिलहाल केवल एक इंच और खाली है जैसमन को चलकने का लंबे समय से इंतजार था जो जल्द ही पूरा होने वाला है जैसमन की कुल भराव शम्ता 27.6 के मुकाबले 27.5 फीट पानी के आवक हो चुकी है बीते दिनों जैसमन के कैच्मेंट शेत्र में हुई तेज बारिश से इसके जलस्तर में तेजी से वरद्दी हुई है जैसमन की लहरे हवा के साथ पाल पर स्तित हाती के पैरू से टकरा रही है इस मनोरम दृश्य को देखने के लिए कई सारे शेत्रवासी शुक्रवार सुबह जील की पाल पर जुटे रहे इजल संसादन विभाग के सहाय कभियंता निर्मल मेगवाल ने बताया कि जैसमन जील अब कभी भी छलक सकती है जैसमन में अच्छी आवक से किसानों में भी खुशी का माहौल है जैसमन सिचाई और पेजल के दृष्टी से बहुत महत्वपून जील है मौसम विभाग के अनुसार उदैपर संभाग में अभी दो दिनों तक खंड वर्षा होने की संभावनाय बनी हुई है पेज और फेस्बुक पेज को भी लाइक करें फॉलो करें वहां पर भी आपको मिलती है तरह तरह के अपडेट्स हम पूरे राजस्थान से आपके लिए लाते हैं वो खास खबरें जो आपके लिए जरूरी है और वो भी पूरी बेबा की किसार पत्रकारिता के इस मुश्किल दौर में आपकी आवाज जिम्मेदारों तक पहुँचाना ही हमारा लक्ष है और ये आपके सहियोग के बिना संभव नहीं है हमारा सहियोग करें स्वतंत्र पत्रकारिता में अपना योगदान दे और जॉइन बटन पर जाकर सद्यसिता लें चाहे सबसे जोटी सहायता के रूप में ही क्यों नहों जनता की वेबाग आवाज बने रहें उसके लिए सहियोग आपको ही करना है सब्सक्राइब करिए और जॉइन बटन पर क्लिक कर सद्यसिता रहें कीजिए